गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स इरुसाला में आपका स्वागत है हम लोग डिश्टी क्विक बुक का डिस्कसन कर रहे हैं यह बुक बहुत ही इंपोर्टेंट है किसी भी एक्जाम के लिए तो डिश्टी क्विक बुक से हम लोगों ने मोडन हिश्टी कंप्लीट कर लिया है इंडियन जग्रॉफी अभी चल रहा है और साथ ही अब हम लोग पॉलेटी का भी डिस्कसन करेंगे तो पॉलेटी में चेप्टर कितने हैं तो इसमें 24 चेप्टर है ठीक है तो इसे जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाएगा और इसमें चेप्टर वन जो है राजब्योस् करते हैं ठीक है तो चेप्टर 2 से हम लोग पॉलेटी देखेंगे और इसमें देख लेते हैं कि हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं चेप्टर 2 में ठीक है चेप्टर 2 का नाम है भारतिय सविधान की विकास यात्रा और इसमें जो टॉपिक है वो देख लीजे सविधान क क्या है सविधान का महत्वे सविधानिक विकास के चरन और ब्रिटीस इस्ट इंडिया कंपनी के अंतरगत पारित अधिनियम जो की रेगुलेटिंग एक्ट 1773 एक्ट ऑफ सेटलमेंट 1781 पीट्स इंडिया 1784 चार्टर अधिनियम 1813 चार्टर अधिनियम 1833 और चार्टर अधि अधिनियम भी देखेंगे जैसे भारत शासन अधिनियम 1859 भारतिय परिशद अधिनियम 1861 और इसे अभियास प्रस न दिये हुए है उसे भी देखेंगे तो चलिए सुरूत करते हैं स्टार्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आपको वीडियो लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें, साथ ही अगर आप चैनल पे नए हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को फ्रेस कर दें, ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहें, ठीक है? चेप्टर हैं, भारतिय सविधान की विकास यात्रा, ठीक है? तो सबसे पहले देखते हैं, सविधान क्या है? सविधान नियमों, उपनियमों का एक ऐसा लिखित दस्तावेज है, जिसके अनुसा सरकार का संचालन किया जाता है, यह देश के राजनीतिक ब्यवस्था का बुनियादी धाचा निर्धारित करता है, सविधान राज्य की विधाईका, कारेपालिका, नियापालिका की अस्थापना, उनकी सक्तियों तथा दाईतों का सिमांकन, यह जनता तथा राज्य के मधों, संबंधों का विणियमन करता है, ठीक है? पर तेक सविधान उस देश के आदर्सों, उद्देशों वा मुल्यो का दर्पन होता है, सविधानिक विधी देश की सर्वोच विधी होती है, तथा सभी अन्य विधिया इसी पर अधारित होती है, सविधान एक जड़ दस्तावेज नहीं होता, बलकि यह निरंतर पनपता रहता है, वर्सोच चली आ रही, परियमपराय भी देश के सासन में मह पत्वे क्या है, सविधान या सुनिश्चित करता है कि कानून कौन बनाएगा, यह समाज में सक्ति के मूल बितरन को असपश्च करता है, यह समाज में निर्ने लेने की सक्ति किसके पास होगी, तथा सरकार का निर्मान कैसे होगा, निर्धारित करता है, यह समाज की श्वावन लक्ष्यों को अभिव्यक्त करता है एवं नयाय पुन्ठ समाज की अस्थापना है। उचित प्रस्थितियों के निर्मान को सुनिश्चित करता है। नियूंतम समन में वह आपसी विश्वास है। यह समाज को बुनियादी पहचान परदान करता है। सविधान राज विवस्था के तीन परमुक अंगों कारपालिका, विधाईका एवं नियाईपालिका के अस्थापना करता है तथा उनकी सक्तियों एवं अधिकारों को परिभार्शित करता है यह राज के अंगों के अधिकार को मर्यादित कर उन्हें निरंकूस एवं ताना साह होने से रोकता है सविधान एक आइना है जिसमें उस देश के भूत भवीच वर्तमान की जलक मिलती है सविधान और राजविवस्था के अनेक उपादान ब्रिटिस सासन से गरहन किये गया है ब्रिटिस द्वारा समय समय पर लाए गये अधिनियमों ने भारतिय सरकार और प्रशासन की बिधिक रूप रेखा या धाचा त्यार किया है अब देख लेते हैं सविधानिक विकास के चरण ठीक है तो यह दो चरणों में हुआ है भारत का सविधानिक विकास एक तो ब्रिटिस इस्ट इंडिया कमपनी के अंतरगत पारित अधिनियमों द्वारा जो की 1773 से 1853 तक रहा और एक British ताज के अंतरगत पारित अधिनियम हो द्वारा जो 1858 से 1947 तक चला British East India Company के अंतरगत पारित अधिनियम हम लोग अब देखेंगे ठीक है तो Regulating Act सबसे पहले यही था Regulating Act 1773 इस अधिनियम के द्वारा भारत में Company के सासन है तुप पहली बार एक लिखित सविधान प्रस्तूत किया गया भारतिय सविधानिक इतिहास में इसका विशेस महत्वईया है कि इसके द्वारा भारत में Company के प्रसासन पर British संसदिय नियंतरन की शुरुआत हुई इस अधिनियम के परमुख प्रावधान देख लेते हैं बंबई तथा मदराश Presidency को कलकता Presidency के अधिन कर दिया गया कलकता Presidency में गौर्णर जनरल एवं 4700 वाली परिसद के नियंतरन में सरकार की अस्थापना की गई कलकत्ता में एक सुप्रीम कोट की अस्थापना 1774 में की गई जिसके अंतरगत बंगाल, बिहार और उडिसा सामिल थे सर एलिजा इंपे को इसका प्रतम्मुख नयाधी सन्यूक्त किया गया तथा चेम्बर्स लिमेश्टर यों हाइड को अननयाधी सन्यूक्त किया गया ठीक है अब देखते हैं आगे भारत के सचीव की पूर्व अनुमती पर गवर्नर जनरल तथा उसकी परिसत चार सदस्य को क जनने वाले बंगाल के प्रत्थम गवर्नर जनरल कौन थे लॉर्ड वारेन हैस्टिंग्स थे इस एक्ट के तहट कमपनी के करमचारियों को नीजी बैपार वह भारतिये लोगों से उपहार या रिस्वत लेने को प्रतिबंधित कर दिया गया कमपनी पर ब्रिटिस कोर्ट डाइरेक्टर्स कमपनी की गवर्निंग बोडी है का नियंतरन बढ़ गया अब भारत में इसके राजस्व नागरिक और सैन मामलों की जानकारी ब्रिटिस सरकार को देना आवस्षक कर दिया गया बैपार की सभी सूचनाए क्राउन को देना नुस्तुनिश्चीत किया गया बिहार और उडिसा के लिए भी विधी निर्वान की सक्ति परदान की गई इस अधिनियम का परमुख प्रावधान गवर्नर जनरल की परिसद तथा सर्वोच नियाले के बिच के संबंधों का सिमांकन करना था इस अधिनियम द्वारा सर्वोच नियाले पर यह रोक लगा अधिकारी गई कि वह कंपनी के क्रमचारियों के विरूत करवाई नहीं कर सकता जो उन्होंने एक सरकारी हथिकारी के हैसियत से की हो अर्थात क्या है कि कंपनी के अधिकारी सास्किये रूप से किये गए अपने कारे के लिए सरोच नियाले के कारे छेतरे से बाहर हो गया है न्याले की अपनी आग्याय तथा आदेश लागू करते समय सरकार को कानून बनाने तथा उसका क्रियानुवन करते समय भारत की समाजिक धार्मिक रिती रिवाजों का सम्मान करने का निर्देश दिया गया अब देखते हैं पीट्स इंडिया एक्ट जो की सतरस चोरासी में आया था 1784 इस एक्ट को ब्रिटिस संसद में ततकालिन परधान मंत्री बिलियम पीट्ट द्वारा पस्तूत किया गया था इस अधिनियम की विशेषता क्या थी कि निदेशक मंडल को कमपनी के वैपारिक माम मामलों के अधिक्छन मोनीटरिंग की अनुमती तो दे दी गई लेकिन राजनीतिक मामलों के परवंधन के लिए नियंतरन बोड बोड अब कंट्रोल नाम से एक निकाय का गठन किया गया इस परकार भारत में द्वैच सासन ब्यवस्ता की शुरुआत होती है यह अधिनियम सरकार को भारत में कंपनी तथा प्रसासन संबंधी कारियों पर पून नियंतरन प्रदान किया गया गए गवर्णर जनरल की परिशत की सदस संख्यात चार से घटा कर तीन कर दी गई साथी मदरास तथा बंबई की सरकारों को पूरी तरह से बंगाल सरकार के अधिन कर दिया गया चार्टर एक्ट 813 अब देख लेते हैं इस एक्ट के द्वारा क्या किया गया इसके द्वारा कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्सों के लिए बढ़ा दिया गया वह कंपनी के भारत के साथ ब्यापार करने का जो एका अधिकार था उसे समाप्त कर दिया गया लेकिन प्रिपार के तहत भारत के साथ बैपार करने हेतु सभी ब्रिटिस वासियों के लिए मुक्त बैपार की अनुमती दे दी गए। अब चार्टर एक 1833 में आ जाते हैं। इस अधिनियम के निर्मान का प्रमुक धे ब्रिटिस सरकार द्वारा 1833 के बीधी निर्मान को तथा बीधी निर्मान संबंधिक कारियों को अस्पष्ट करना था। इसमें प्रमुक परिवर्तन किये गया कि कमपनी का जो बैपारिक गवर्नर जनरल कहा जाने लगा तथा गवर्नर जनरल की सभी नागरिक और सैने सक्तिया परदान की गई। भारत का प्रत्थम गवर्नर जनरल कौन था बना लॉर्ड विलियम बेंटिंग बना। मदरास और बंबई के गवर्नर को बिदाई का सक्ति से वन्चित कर दिया गय इसके अंतरगत पहले बनाये गए कानूनों को नियामक कानून कहा गया और नए कानून के तहत वने कानूनों को एक्ट या अधिनियम कहा गया अभी तक गवर्नर जनरल की कारेकारनी में तीन सदस्य होते थे किन्तों वीदिक परामर सेतु गवर्नर जनरल की परिसद में वीदी सदस्य के रूप में चौते सदस्य को सामिल किया गया गवर्नर जनरल की परिसद को राजस्वे के संबंद में पूर्ण अधिकार प्रदान करते हुए गवर्नर जनरल को संपूर्ण देश के लिए एक ही बजट तयार करने का अधिकार दिया गया भारतिय कानूनों का वर्गी करन किया गया वो इस कारे के लिए बीधी आयोग का गठन किया गया लॉड मैकाले की अध्यक्चिता में प्रथम बीधी आयोग गठन किया गया लॉड मैकाले की अध्यक्चिता में इस एक्ट के ताथ सिविल सेवकों के चायन के लिए खुली परतियोगिता का आयोजन सुरू करने का प्रयास किया गया। इस एक्ट के द्वारा अश्वश कर दिया गया कि कमपनी के परदेशों में रहने वाले किसी भी भारतियों को केवल धर्म जाती, वन्स, रंग या जन् नहीं हो सका। भारत में दास प्रता को गैर कानूनी घोसित किया गया तथा गवर्नर जनरल को निर्देश दिया गया कि भारत में दास प्रता को समाप्त करने के लिए अवस्यक कदम उठाएं। भारत में ब्रिटिस राजी के दवरान सविधान निर्मान के प्रत्थम संके इस एक्ट में मिलते हैं अब देख लिजे चार्टर एक्ट ठारा सो तीर पन इसका निर्मान ततकालिन विधाईका को ससक्त बनाने के लिए तथा उसके बिस्तार में सहयोग देने के लिए किया गया इसके प्रमुक लक्षन देख लेते हैं इसने पहली बार गोवर्नर जनरल क परिशद के विधाई एवं प्रसासनी कारे को अलग कर दिया गया इसके तहट गोवर्नर जनरल की परिशद में जब विधाईका की रूप में कारेकर हो तो छे नए सदस्यों की व्रीधी की गई जिससे विधान परिशद में अपकूल सदस संक्या बढ़कर बारा हो गई इ एक नियाधिज और बंगाल, मदरास, बंबई, आगरा, प्रांत के एक-एक परतिनी धी सामिल थें। इसके द्वारा भारतिय विधान परिसद में सरप्रथम छेत्रिय परतिनी धीत्व के सिधान्त को परतिपादित किया गया। पारित अधिनियम द्वारा सासन जो था अब देखते हैं ब्रिटिस ताज के अंतरगर थीख्यै पारित अधिनियम तो यह भारत सासन अधिनियम अठारा सो अंठावण। देखते हैं, 1850 की क्रांती होती है, उसके बाद British Crown ने भारत का सासन कमपनी के हाथों से ले लिया, इस अधिनियम के तहत सेवधानिक व्योस्ता में परिवर्तन किये गया, जो देख लेते हैं, Court of Directors तथा Board of Control को समाप्त कर दिया गया, उसके अधिकार British मंत्री मंदल के एक सदस को सौपे गया, British मंत्री मंदल के उस सदस्य को भारत राज सच्चिव का पद परदान किया गया, ठीक है, दूसरी चीज कि भारत राज सच्चिव की सहायता के लिए एक 15 सदस्य भारत परिशत का गठन किया गया, जिसके सदस्यों को वेतन भारतिये राजस्व से दिया जात था, यह जो 15 सदस्य भारत परिशत का गठन हुआ है, उसमें भारत सच्चिव सहीत 15 सदस्य थे, ठीक है, इस अधिनियम के तहट और क्या कियी गई, वेवस्था कियी गई कि इन सदस्यों में कम से कम आधे ऐसे सदस्य हों, जो भारत में 10 वर्स तक सेवा दे चुके हों, और भारत का राज्य सच्चिव अपने कारियों के लिए ब्रिटिस संसत के प्रति उत्तरदाई होता था, भारत के जो गवर्नर जनरल थे, उनको वाइसराय की उपाधी दे गई, तथा वो क्राउन का सीधा परतिनीरी बन गया, और इस तरह भारत का प्रथम वाइसराय कोन बना तो लॉर्ड कैनिंग बना, गवर्नर जनरल को दवाइसराय ओफ इंडिया का पदनाम भी दिया गया, वो प्रतिवस भारत की नैति के उम आर्थिक प्रगटि की रिपोर्ट ब्रिटिस संसत के समक्ष प्रस्तूत करता था, ठीक है, अब देखते हैं भारत परिसद अधिनिय 1861, तो 1861 भारत के सविधानिक इत्यास में एक महत्रून घटना है, क्योंकि इसके द्वारा भारत सरकार की मंत्री मंदलिये ब्यवस्ता की नियू रखी गई, इस सदिनियम के पर्मुख प्रावधान देख लेते हैं, इस सदिनियम द्वारा कारेकारी परिसद के सदस्यों क पिसंके चार से बढ़ा कर पांच कर दी गई, इसमें तीन सदस्यों होते थे प्रसासनिक से वाके होते थे, जिनको भारत में रहने का दस वर्स का अनुभव होना आवस्सक था, और से सुदू दो सदस्यों उनमें से एक को पांच वर्स विधी संबंधी अनुभव प्राप पांच किया गया था, इनमें कम से कम आधे सदस्यों का गैर सरकारी होना आवस्सक था, किन्तु इनकी सकतिया विधी निर्मान तक ही सिमित थी। वाइसराय को विसेशा अधिकार वा अपात इस्थिति में अध्यादेश जारी करने का अधिकार दिया गया, तो सबसे पहले अध्यादेश 1861 के अधिनियम द्वारा दिया गया था, वाइसराय को आवस्सक नियों में आधेश जारी करने की सकति परदान की गई, जिसके तर लॉड कैनिंग ने भारतिये सासन में पहली बार सम्वेभागे परनाली की शुरुवात की इस अदिनियम ने बंबई और मदरास प्रेसिडेंसियों को कानून बनाने की सक्ति वापस देकर बिकेंदरी करन की पुरक्रिया की शुरुवात की अब देखते हैं भारतिये परिसद अदिनियम इंडियन कॉंसिल एक्ट 1892 इस अदिनियम द्वारक केंदریये तथा प्रांतिये बिधान परिसदों की सदस्य संख्या को बढ़ा दिया गया केंदریये बिधान परिसद के संदर में नियूंतम 10 तथा अधिक्तम 16 अतरिक्त निर्धारित किये गया गवर्नर जनरल को उनको नमांकित करने की नियम बनाने का राधिकार प्राप्था परिसद के भारतिये सदस्यों को वार्शिक बजट पर बहस करने और सरकार से प्रस्ण पूछने का भी अधिकार दिया गया लेकिन परिसद के अध्यक्ष को भारतिये सदस्यों द्वारा पूछे गए किसी भ चुनावी प्रावधान किये गए हाला कि 1892 के अधिनियम में चुनाव सब्द का परियोग नहीं हुआ था नोट देख लेते हैं भारतिये परिसद अधिनियम 1892 भारतिये राज्ट्य कॉंग्रेस के 1889 से 1891 तक के अधिवेशनों में स्विकार किये गए परस्ताओं से ठीक है इस अधिनियम द्वारा परिसदों वह उनके कारेचेतरों का अधिकार अधिक बिस्तार किया गया उन्हें परतिनीधी के अंपर भावी बनाने के लिए उपाय किये गये इनकी परमुख विसस्ता है क्या थी केंद्रिये विधान परिसद में सरकारी सदस्यों के सतेंद्र परिसाद सिना वाय सराय की कारेकारनी परिसद में नियुक्त होने वाले प्रतम भारतिये थे वीधी सदस्य के रूप में थे ठीक है विधान परिसद के सदस्यों को बजट अंतिम रूप से स्विकार करने से पूर्व बजट पर वाद विबाद करने परस्ताव प पारित करने का अधिकार परदान किया गया इसके तथ जाती वर्ग धर्म आधी के अधार पर प्रिथक निर्वार्चन परणाली अपनाई गई जिसमें प्रेसिडेंसी कार्पूरेशन चैंबर ओफ कॉमर्स तथा जमिंदारों को प्रिथक परतीनी धित्वे दिया गया पहली बार केंद्रिये विधान परिसद हेतू मुस्लिम वर्ग के लिए भी प्रिथक निर्वार्चन की वहस्ता की गई नोट है लॉड मिंटो भारत के वाय सराय तथा जॉन मारले इंगलैंड में भारत के राजसचिव थें ठीक है लॉड मिंटो को सामपरदाइक निर्वार्च इसके प्रमुख प्रावधान देख लेते हैं, केंद्र में दिवसद नात्मक विधाईका के स्थापना की गई, प्रतम राज्य परिसद और दूसरा केंद्रिय विधान सभा, देश में परत्यक्ष निर्वार्चन विवस्थाफ तथा प्रांतों में द्वैत स्वासन परनाल प्रारंब की गई, प्रानतिये विसेयों को दो भागों में, हस्तांत्रित विसेय और आरक्षित विसेय बाटा गया, हस्तांत्रित विसेय में क्या क्या था? रक्षित विशयों में क्या थे रक्षा था विदेश मामल, भूमी, कर, अकाल्ब, सहायता, न्याय, पुलीस, पेंसन, छापा खाना, समाचार पत्र, सिच्चाई, जलमार्ग, करखाना, बिजली, कैस, स्रमिक कल्यान, और दोगी गविवा, मोटर गाड़िया, छोटे एवं सार्जवनिक सिवाई, ये सब थे, ठीक है, आरक्षित विशयों का संचालन, गवर्नन, और उसके कारिकारी परिशत के माध्यम से किया जाता था, ठीक है, विधान परिशत में तीन परकार के सदस्यों की ब्योस्था की गई है, कौन-कौन, निर्वाचित, मनोनित सरक की संक्या 11 परतिसत रखे गई थे, सीमित मतादिकार तथा सामपरदाईक निर्वाचक मंदल की ब्योस्था के गई, इसके तहत लोग सेवा आयोक का गठन किया गया, निर्वाचक छेतरों को दो भागों में, समान ने तथा विस्सिष्ट वाटा गया, समान वर्ग में हिंदू, मुस्लिम, इसाई, आंगल भारतिये, सिक्ष, आधिते, बिसिष्ट वर्ग में भू स्वामियों, विश्व विद्याले, वैपार मंदलों, आधिका परतिनी धित्वे निर्धारित किया गया, इसने संपरदाईक अधार पर सिक्षों, इसाईयों, आंगल भारतिय तथा इरोपियों के लिए प्रिथक निर्वाचन के सिधान्त को पिस्तारित किया। इसमें पहली बार केंद्रिये बचट को राज बचट से अलग कर दिया गया। इसके अंतरगत एक वैदानिक आयोग का भी गठन किया। जिसे दस वर्स बाद जाच करने के पश्यात अपनी जनरल को प्राप्था। प्रांतिये विधान मंडल को प्रांतिये विशयों के संबंध में वीधी निर्मान का अधिकार प्राप्था। प्रंतु ये अधिकार गवर्नरों के अधिकारों के कारण अत्यत सीमित था। नोट इस अधिनियम द्वारा पहली बार भारत में महिल को मत देने का अधिकार प्रदान किया गया यह अधिनियम भारतियों के आकंछाओं की पूर्ति करने में और सफल रहा यह वास्तों में भारत के आर्थिक सोसन करने और उस लंबे समय तक गुलाम बनाये रखने के उद्देश से लाया गया था अब इसी समय साइमन कमिशन जो 19 1927 से 28 के बीच देख लेते हैं 1919 के भारत सासन अधिनियम में कहा गया था कि अधिनियम पारित होने के 10 वर्स बाद एक सवेधानिक आयोकी निक्ति की जाएगी जो यह जाज करेगा कि भारत उत्तरदाई सासन की दिसा में कहां तक प्रगती करने की स्थिति में है ठीक है तो आयोक की निक्ति तो 10 वर्स के बाद की जानी चाहिए थी लेकिन ब्रिटेन की ततकालिन कंजर्वेटिस सरकार ने दो वर्स पूर वहीं साइमन कमिसन की निक्ति कर दी 8 नौबर 1927 को क्यूंकि उसे आसंका थी कि दो वर्स बाद लेवर पार्टी की सरकार भारत समर्थक सदस वाले बैधानिक आयोक की निउक्ति कर सकते हैं ठीक है साइमन आयोक की निउक्ति राज सचीव बरकेन हिंडने की ती सर जौस sein मन की अधेक्षिता में गठित साइमन आयोक में सात हस 10 चते सातों सदस aanग्रेच होना ही विरोध का कारण बना इसलिए से स्वेथ कमीशन कहकर बैसकार किया गया जहां जहां यह आयोग गया वहाँ-वहाँ सायमन गोबैक का नारा दिया गया देश वयापी हरताल हुई 1928-39 के बीच सायमन कमीशन ने भारत की दो बारा यात्रा की आयोग ने 1930 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तूत की जिस पर लंदन में आयोजित गोल में सम्मेलन में विचार होना था ठीक है अब देखते हैं भारत सासन अधिनियम 1935 1930 में लंदन में हुए तीन गोल में सम्मेलनों में सविधानिक सुधारों से संबंधि सनस्तूतियों के फलस्वर्व इस अधिनियम का निर्मान किया गया और इसकी विस्यस्ताय देख लेते हैं जो प्रमुक विस्यस्ताय हैं भारत में सर प्र अधम संघ ये सासन परनाली की निव रखी गई संघ की दो इकाईया थी बुरिटिस भारतिय प्रांत और देशी रिआसते ठीक है केंद्र में द्वैस आसन की अस्थापना अर्थात केंद्र तथा राजी काईयों के मद सक्तियों का विभाजन किया गया तीन सूचियों के अंतरगत, संग सूची, प्रांत सूची और समर्ती सूची, संग सूची में 59 भी सह, प्रांत सूची में 54 और समर्ती सूची में 36 सामिल किये गए, और सिर्ष सक्तिया गुवर्नर जनरल के पास नहीं थी, संगिय सूची में क्या था, विदेशिकार, मुद्र नौ सेना थल सेना वायू सेना जन गनना जैसे विसायत है प्रांतिय सूची में पुलीस प्रांतिय लोग सेवायोग सेवा और सिक्षा समवर्ती में देखे तो डंडवीधी और प्रक्रिया सीविल प्रक्रिया विवाह एवं विवाह विच्षेद आदी समलित थे प्रांतों म वर्मा ठीक है जो वर्तमान मैंनमार को कहते हैं वर्मा को भारत से 1937 में अलग कर दिया गया प्रांतिये विधान मंडलों का विस्तार किया गया प्रांतों में 11 में से 6 विधान मंडलों में दो सदनों की विवस्ता किये गये छे प्रांत असम बंगाल बिहार बंबई मदरास एवं संयू प्रांत यहाँ पे दो सदनों की विवस्ता किये गये इसके अंतरगत मुद्रा और साख पर नियंतरन के लिए भारतिये डिजर्वेंग की अस्थापना किये इसने दलिजातियों महिलाओं और मजदूरवर्ग के लिए अलग से निर्वाचन की व्योस्ता की मता अधिकार का विस्तार हुआ लगभग 10% जन संख्या को मत का अधिकार प्राप्थ हुआ इससे ने न केवल फेडरल लोक सेवा आयोग की अस्थापना की बलकि प्रांतिय सेवा आयोग और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त सेवा आयोग की भी अस्थापना हुई नोट 1935 का भारत सासन अधिनियम जुलाई 1936 में लागू हुआ और इसके प्रावधानों के अधार पर 1937 में चुनाव होता है जिसमें कांग्रेस को पांच अस्थानों पर पूर्ण बहुमत मिलता है और अस्थम तथा पच्छी मोतर भारत में कांग्रेस की मिली जूली सरकार और पंजाब में यूनिन इस्थ की पार्टी का बनती है और बंगाल में क्रिसक प्रजापार्टी और सिंध में मुसलिम लिग की सरकार बनती है अब देखे क्रीप्स मिसन जो 1942 में क्रीप्स मिसन सर अश्टेफोर्ड क्रीप्स के नेत्रित में ब्रेटिस सरकार द्वारा भेजा गया एक मिसन था जिसका उदेश था दियूतिये विस यूद के समय अपने लिए भारत का पूर्न सहयोग प्राप्त करना था चर्चिल ने 11 मार्च 1942 को क्रीप्स मिसन की घोचना क प्रेटिस नीती का उदेश है जितनी जल्द संभा हो सके भारत में सुवसासन के अस्ठापना अर्थात यूद्ध के बाद भारत को डोमीनियन अस्टेट्स दिया जाएगा यूद्ध के बाद एक ऐसे भारतिये संग के निरमान का प्रयत्न किया जाएगा जिसे पूर्ण हुए परतिनीधी तथा देशी रिवास्तों के परतिनीधी सामिल होंगे सभा द्वारा निर्मित किये गए सविधान को सरकार दो सर्तों पर ही लागू कर सकेगी दो सर्ते कौन थी जो प्रांत इससे सहमत नहीं होंगे वे इससे और स्विकार कर पूर्वत स्थिती में रह सकत या फिर वे पुंट्या सवतंत्र रहना चाहते हैं तब भी ब्रिटिस सरकार को कोई आपती नहीं है पाकिस्तान की मांग के लिए इस व्योस्ता के तर्थ गुंजाइस बनाई गई भारतिय सविधान सभा तथा ब्रिटिस सरकार के मर्द अलप संख्यकों के हित्व को लेकर ए यह सब लेकर यूद के दोरान ब्रिटिस वाय सराय की एक नई कारेकारी परिशत का गठन किया जाएगा जिसमें भारतिये जनता के परमुख वर्गों के परतिनी धी सामिल होंगे लेकिन रच्छा मंत्राले ब्रिटिस नेत्रुत्य के पास होगा अंत्रत क्रीप्स की भारत के संभावित विभाजन पर करी आपती थी कैबिनेट मिशन 1946 फिराता है भारत की राजनितिक समस्या के समधान के लिए ब्रिटिस सरकार ने एक कैबिनेट मिशन भारत भेजा इस मिशन में ब्रिटिस मंत्री मंडल के तीन सदर स्थेकौन को लोड पैथिक लोरेंस सर एश्टेफोर्ड क्रीप्स और एवी एलेकजन्डर इस मिशन की मुख बाते निमलेखिती ब्रिटिस भारत और देशी रियास्तों को मिलाकर एक भारती संग का गठन किया जाएगा बिदेश, रक्षा और संचार विभाग संग होने के अधिन होंगे और संग को इनके लिए धन एकत्र करने का अधिकार होगा संग की अधिकार होगा संग की अपनी कारेपालिका और विधाईका होगी जिसमें ब्रिटिस भारत तथा देशी रियास्तों के परतिनीधी सामिल होंगे अब देखे भारतिय सोतंता अधिनियम 1947 इस अधिनियम दोरा माउंट वेटन योजना को वैधानिक रूप दिया गया इसकी अंतरगत जो परमुख बाते थी यो देख लेते हैं 15 अगस्त 1947 को भारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधिराज बना दिया जाएंगे ब्रिटिस सरकार उनको सत्ता स्वाप देगी सत्ता का जो उत्तर दाईत होगा दोनों अधिराज्यों की सविधान सभा को स्वाप आ जाएगा परतेक अधिराज में गवर्नर जर्नरल होगा जिसकी नियुक्ति इंगलेंड का समराट करेगा नए सविधान का निर्मान होने तक दोनों राज्यों का भारत सासन अधिनियम 1935 के अनुधा के अनुसार चलाए जाएगा भारत सच्यू का जो पद है उसे समाप्त कर दिया जाएगा उसके अस्थान पर राष्ट मंडल के सच्यू की नियुक्ति होगी डेसिर यास्तो पर बिटेन की समप्रभूता का अंत कर दिया गया उनको भारत या पाकिस्तान किसी भी अधिराज में समलित होने और अपने भावी संबंधों का निच्चे करने की स्वतंतरता परदान की गई अब देख लिजे बालकन प्लान या डिकी बड़ प्लान या इसमा प्लान कह लिजे ये सब एक ही है यह 1947 में आया था यह क्या था माउंट बेटन ने भारत की आजादी के लिए डिकी बड़ प्लान त्यार किया यह योजना जनरल सर हेश्टिंग इसमा सर जोर्ज एबेल यह लौड माउंट बेटन के एक समीती द्वारा त्यार की गई यह योजना दिल्ली में प्रान्तिये गवर्णरों के असेंबली के समुख हेश्टिंग इसमा द्वारा प्रस्तूत की गई इसलिए इसे इसमा योजना भी कहा जाता है इस हो जुना में क्या था? या पाकिस्तान में या फिर अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखना चाहते हैं इस योजना का विवरन माउंट बेटर ने ज्वाहरलल नेहरू के सामने रखा था जिसे उन्होंने तुरंत स्विक और स्विकार कर दिया और बताया कि या भारत या या योजना भारत के वालकनी करन को आमंत्रित करेगी और संघर सिवम हिंसा को बढ़ाएगी अतह या योजना बालकन प्लान के भी नाम से जाना जाता है ठीक है अब देख लेते हैं स्वतंत्रता पूर्व गठित अंत्री मंट्री मंडल जो की 1946 में गठत हुआ था सदस और संबंदित विभाग देख लेते हैं जौहर लालनेहरू ये राश्ट मंडल से संबंध तथा विदेशी मामले के सदस से थे सरदार वललबय पटल ग्रीह सूचना तथा परसारन विभाग से संबंदित थे सरदार बलदेव सिंग रक्षा से जौन मताई उदोग एवं नागरिक आपूर्ती से जगजीवन राम स्रम से सी एच भाबा कार खान एवं उर्जा से डॉक्टर राजेंदर परसाद खाद एवं क्रीसी से आसाफली रेलवे एवं परिवहन से सी राजगोपालाचारी सिक्छा एवं कला से आई आई चुंदरीगर या वानीजिस से संबंदित थे लियाकत अलीखान बित्त से अवदुर्रब निस्तार या डा के उम वायू से गजाफर अलीखान स्वास्त से और जो केंदर नाथ मंडल जो थे वीदी से संबंदित सदस से थे अंतरीम सरकार के सदस वाय सराय की कारेकारनी परिसद के सदस थे और पंडित ज्वाहरलाल नहरू परिसद के उपाध्यक्ष थे अब आगे देखते हैं स्वतंत्र भारत का पहला मंत्री मंदल जो 1947 में गठीत हुआ था उससे उसके सदस और संबंदित विभाग देख लेते है तो ज्वाहरलाल नहरू परधान मंत्री बने थे और साथी बैग्यानिक सोध राष्ट मंदल संबं तथा विदेशी मामले संबंदित थे सर्दार वल्लबाई पटल ग्री सूचना एवं परसारन राज्यों के मामले संबंदित थे डॉक्टर राजेंत परसान खादेवं क्र से संबंदित थे मौलाना अबल कलाम अजाद सिक्षा से संबंदित थे जॉन मताई यह रेलवे से वं परिवहन से संबंदित थे आर्के सन्मुख्षम चuego वीति शे संबंदित थे जगजीवन रामस रम से सरदार बल्डे म सिंग रक्ष्छा से डॉक्टर वी आरंबेदकर वीदी से राजकुमारी अमरितकौर स्वास से सी एच भावा वानीज्य से रफी एहमद की दोई संचार से और डॉक्टर स्यामा परसाद मुखर जी उद्धोगियुम आपूर्ती से वी एन गार्डगिल कारेखान एवा मुर्जा से ठीक है अब देख लिजे अन्य महत्पुन तत थे रेगुलेक्टिंग एक्ट 1773 के द्वारा सन 1774 में कलकत्ता में सुपरीम कोट की अस्थापना की गई इसके प्रधम मुख जो नियाधिस थे वो सर एलिजा इमपे थे भारत परिशद अधिनियम 1909 द्वारा मुसलिम समुदाय के लिए प्रिथक निर्वाचक मंडल अत्वा निर्वाचन छेत्र का गठन किया गया भारत सासन अधिनियम 1919 मंटेगू चेम्सपोर्ट रिपोर्ट पर अधारित था भारत सासन अधिनियम 1919 प्रांतों में द्वैस सासन पर नाली के अस्थापना की गई भारत सासन अधिनियम 1919 द्वारा लोक सिवा आयोक का गठन किया गया लॉड मिंटो को सामपरदाइक निर्वाचन के जनक के रूप में जाना जाता है प्रांतों में द्वैस सासन के जनक लियोनल कर्टीस माने जाते हैं 1926 में सिविल सेवकों की भरती ली आयोक की सिफारिस के लिए 1927 की साइमन कमिशन की रिपोर्ट और 1928 की नेहरु समीति की रिपोर्ट ने भारत सासन अधिनियम 1935 की प्रिष्ट भूमी तयार करी थी भारत सासन अधिनियम 1935 द्वारा भारत में संग्ये सासन पर नाली प्रारमबु की गई, भारत में संग्ये न्याले के असापना वर्स 1937 में भारत सासन अधिनियम 1935 के तहद किया गया था वाइसराय लॉर्ड माउंट वेटन ने भारत के सभी राजनितिक दलों से विचार विमर्ज के बाद 3 जून 1947 के भारत के विभाजन की योजना प्रस्तूत कहें जिसे माउंट वेटन योजना कहा जाता है अठार जुलाई 1947 को ब्रिटिस संसद्वारा भारतिय सोतंता अधिनियम पारित किया गया 14-15 अगस्त 1947 की मध्य रात्री को भारत में ब्रिटिस सासन की समाप्ती हुई और समस्त सक्तिया दो नए सोतंत्र डोमिनियोन भारत और पाकिस्तान को हस्तानतित कर दी गई लॉर्ड माउंट बेटर नए डोमिनियन भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने 15 अगस्त 1947 से 21 जुन 1948 तक लॉर्ड माउंट बेटर ने जुआहल लाल नहिरू को भारत के पहले प्रधान मंत्री के रूप में सपत दिलाई 1946 में बनी सविधान सभा को स्वतंत्र भारतिय डोमिनियन की सत्सत के रूप में स्विकार कर लिया गया स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतिय गवर्नर जनरल सी राजगोपाला चारी थे यह कब से कब तक 21 जुन 1948 से 26 जनवरी 1950 तक ठीक है चली तो आपका यह चेप्टर कंप्लीट हो गया अब इसके अभ्यास प्रस्न को देख लेते हैं फर्स्ट है 1935 का गोर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट क्यों महत्पूर्ण है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा यह भारतिय सविधान का प्रमुक सुरोत है इसलिए इंपॉर्टेंट है नेक्श है निमलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत में संगिये नियाले की स्थापना के गई थी तो वह अधिनियम कौन सा था तो इसमें से कोई भी नहीं है नेक्श है भारत के सविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया सक्तियों का विभाजन इन में से किसमें उलेखी दियोजना पर अधारित था तो यह भारत सासन अधिनियम 1935 सी पर अधारित था नेक्श आते हैं सी एंसर उसका हो जाएगा नेक्श है किस अधिनियम में अखिल भारतिये माहा संग अस्थापित करने का प्रावधान किया गया था तो यह भारत सासन अधिनियम 1935 के द्वारा नेक्ष है, 1919 के भारत सासन अधिनियम की निम्ने में से कौन सीख पर मुख भी सेस्ता है और बताना है कि इसमें कौन सही है, ठीक है, इन question first कथन देख लिजे, प्रांतों की कारेकारनी सरकार में द्वैस सासन के अस्थापना, वे सही है, मुसल्मानों के लिए प्रिथक दाइक निर्वाचन मंडलों की बस था, इसमें तो नहीं किया गया था, यह गलत हो गया, इसका 3, केंद्र द्वारा प्रांतों को विधाई सक्तियों का हस्तान्तरन, तो 1 और 3 इसका सही है, तो C एंसर हो जाएगा, नेक्ष है, निम्लिकित अधिनियमों में से किस अधिनिय 1935 में, स्विकार किया हुआ, महत्पून और अस्थाई अवय नहीं है, तो 21 में कौन सा इसका एंसर हो जाएगा, देश के लिए लिखित सविधान, ठिक है, A, नेक्ष है, निम्लिकित में से कौन अगस्त 1946 में गठित प्रत्थम अंतरिम राष्टिये सरकार का सदस नहीं था तो इसका एंसर कौन हो जाएगा, डॉक्टर एस राधा कृष्णन, किस वर्स रेगुलेटिंग एक 1773 के तहट, कलकत्ता में सर्वोच नियाले किया स्थापना की गई थी, तो यह 1774 में की गई थी, भारतिये विधाय का प्रत्थम बार दिव सदनिये बनाई गई, कब बना तो यह भारत परिसत अधिनियम 1892 में हुआ, नेक्ष है किन अधिनियम मों द्वारक कंपनी के वैपारिक एक अधिकार को अंसत और पुन्त समाप्त कर दिया गया, तो वो कौन सा अधिनियम था, यह अधिनियम था, सबसे पहले 1813 में किया गया था, फिर 1833 का चार्टर एक् नियंतरन परिसत की अस्थापना, इसमें कौन सा है, तो यह पीट्स का भारतिय अधिनियम 1784 में किया गया था, सर्वोच नियाले की अस्थापना, नियामक अधिनियम 1773 में, इंगलिस मसिन्रियों को भारत में कार करने की अनुमतिक कब्दी गई थी, 1813 चार्टर अधिनिय और गवर्नर जनरल की परिसत में कानूनी सदस्य की नियुकती 1833 में की गई थी, तो इसका देखते हैं कुट में कौन सा एंसर हो जाएगा, तो एका टू, बी का वन, यानि की इसका एंसर हो जाएगा, ठीक है, नेक्ष है, किसकी अधियक्चता में प्रथम बीधी आयोग की स्थापना की गई थी, लॉड माइकाले थे इसमें, दी एंसर, निमलिक्चित में से किस अधिनियम से राश्पती के अध्यादेश जारी करने की सकती परदान करी गई प्रेरित है, तो इसका एंसर कौन सा हो जाएगा, भारत सासन अधिनियम 1935, नेक्ष है, सरकारी सिवाओ में नाम जदगी का सिधान समाप्त कर कंपनी के महत्पून पदो को परतियोगी परिक्षाओं के माध्यम से भरने की प्रक्रिया किस अधिनियम द्वारा सुरू की गई, तो यह 1833 का चार्टर अधिनियम था, अब परत्यक्ष चुनाव पढ़नाली का प्रारम किस अधिनिय नेक्षे किस अधिनियम द्वारा केंद्रिये विधान परिसद में मुस्लिम मौर के लिए प्रिथक निर्वाचन की ब्योस्था की गई है, तो की गई थी, 1909 के भारतिये परिसद अधिनियम द्वारा, ठीक है, प्रांतों में द्वैसासन के जनक कहलाते हैं, तो यह लियोन निल कर्टीस को कहा जाता है द्वैसासन का जनर, लियोनिल कर्टिस, नेक्षे बालकन प्लान किस अधिनियम से संबंदित है, तो यह 1947 के भारतिये स्वतंतृता अधिनियम से संबंदित है, सीमा आयोंक के अधिकषिता किस ने की थी, तो यह रेट खलीफ के द्वारा की गई नेक्श से किस अधिनियम द्वारा कंपणी का चीन तथा पूर्वी देशों के साथ चाय के वैपार का एका अधिकार बीस वर्सों के लिए बढ़ाया गया था तो किस अधिनियम द्वारा बजट की ब्यौस था कि हो हो है तो 348 में नेक्श आते हैं निमली खित में से किस अधिनियम की कम्यों को दूर करने के उदे से Act of Settlement लाया गया था, तो यह 1770 का Regulating Act की कम्यों को, नेक्ष है 1946 के Cabinet Mission में परमुक तीन सदस, यह कौन-कौन थे, इन में कौन थे देखते हैं, यह थे Lord Panthic Lawrence, Stafford Crips और A.V. Alexander, नेक्ष है अंतरीम सरकार 1946 में था, मुस्लिम लिग के सदस से समलित थे, नेक्ष हैं, नेक्ष है इन में से किसे सवतंट भारत के प्रथिम मंत्री मंडल में सिच्छा विभाग सौपा गया था, तो किसको सौपा गया था, मॉलाना अभूल कला मजाद को, नेक्ष आते हैं केंदर में 2750 अधिनियम के अंतरगर्द अस्थापित किया गया था तो यह भारत सासन अधिनियम 1935 के द्वारा नेक्षे निमलीखित में कौन सा 1773 के रेगुलाइटिक एक्ट का उपबंध नहीं है तो यह कौन हो जाएगा इसने सी इसने योगताओं पर सभी पर्तिबंधों को हटा कर कोट और प्रोपाइटर्स में मत की सकती को बदल दिया यह नहीं था आजाते हैं नेक्ष कोश्चन में जब भारत 15 अगस्त 1947 को सतंत्र हुआ और 26 जन्वरी 1950 को जब उसने स्वैम को प्रभुत संपन लोक तंत्रात्मक ग 14 सरकार अधिनियम 1898 के 1588 के संबन में सही कथन इसमें बताना है तो इसमें सही कथन कोने कूट में दिया हुआ है तो यह कथन को पढ़ते हैं प्डिटिस राज ने इस्टाइटक इंडिया कंपनी से भारत पर सम्परभुता ग्राण की सही है बृटीज संसां ने भारत के सासन के लिए पहला कानूं या अधिनियम देश के प्रशासन में बीना किसी लोकप्रिय सहभागिता वाले निरंकुस समराजिक नियंद्रन के सिधान से अधिसासिता ये भी सही है इसका एंसर सी हो जाएगा वन टू थरी नेक्ष्ट भारतिय परिसद अधिनियम 1861 के संबन्द में सही है कौन सा कथन ये बताना है ठीक है ये भी कूट में दिया हुआ है इसमें देखते हैं फश्ट है इस अधिनियम ने गवर्नर जनरल की सासी परिसद में एक गैर सरकारी सदस्यों को समलित कर लोकप्रियाता का गवर्नर जनरल द्वारा इसके समक्ष रखे जाते थे ठीक है तो इसका एंसर 1-2 हो जाएगा ए नेक्ष्ट आते हैं निमलिखित में से किस अधिनियम में पहली बार गवर्नर जनरल की कारिकार्णी परिसद में निश्चित अतिरिक्त गैर सरकारी सदस्यों का अंतर्वेश हम सब्सक्राइब क piace कर थे ठीकर हैं तो किस अधिनियम के द्वारा किया गया था तो यह सब्सक्राइब निमलिखित में से किस सब्सक्राइब Doch 1747 को पारित किया तो यह ब्रीटिस संसद हो जाएगा नेक्ष है कथन दिया गया है वन टू बताना है दोनों में से सही गलत जो भी है ठीक है देखते हैं कथन को कथन कहां यह है भारत सरकार अधिनियम 1935 सेकेंद्र में द्वैत सासन आरम हुआ ठीक है और प्रांतों की प्रांतिय स्वेतता परदान की गई तो दोनों ही कथन सही है अलग-अलग अस्पश्टि करन नहीं है तो इसका अंसर भी हो जाएगा ठीक है तो चलिए आपका यह लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें साथ दीजीन होने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उस सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रीज कर दें ताकि आपको नए नए वीडियो मिलता रहें